नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अविनाश है और आप देख रहे हैं दोस्तों learners adda। दोस्तों, इससे पिछले वाले वीडियो में हम लोगों ने एक कंप्लीट प्रोजेक्ट अपलोड किया था, एक से लेके सिक्सटीन पार्ट तक। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो वो देख लीजिएगा, स्विंग पे बेस्ड है, ठीक है। और वापस हम लोग कोर्स को कंटिन्यू करते हैं। threading के बारे में दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे। threading क्या होता है, thread क्या होता है। thread अगर हिंदी की अगर बात करें तो thread का मतलब होता है धागा, ठीक है। धागा कैसा होता है, पतला ही होता है, ठीक है। तो होता क्या है, जब हम कोई प्रोसेस रन करते हैं, सपोज कीजिए आपने पावर पॉइंट ओपन किया, ओके, या वर्ड आपने ओपन किया, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, तो होता क्या है, जब आप कुछ लिखते हैं उसमें तो उसी समय क्या होता है, आपका स्पेलिंग चेक होता है, समझ रहे हैं कि आपका जो है वर्ड जो आपने करेक्ट सही लिखा कि नहीं लिखा, ठीक है। तो वो जो स्पेलिंग चेक हो रहा है वो क्या है वास्तव में, एक thread है, ओके। उसी समय ग्रामर भी चेक होता है, ठीक है। तो ये जो छोटे-छोटे जो सब प्रोसेस हो रहे हैं, इन्हीं को हम लोग दोस्तों बोलते हैं thread, ठीक है। तो thread बेसिकली क्या होता है, रन टाइम पे ही जनरेट होता है। इसका ऐसे अपना लाइफ साइकिल होता है, लेकिन ये रन टाइम पे ही जनरेट होता है। सबसे अगर दूसरा एग्जांपल अगर हम लोग समझें, और वो जो आपका वर्ड हो गया जो आपने ओपन किया, वो हो गया आपका प्रोसेस। तो हमेशा ध्यान रख लिए, एक प्रोसेस के लिए कई सारे thread क्रिएट किए जाते हैं जो कि उस प्रोसेस को एग्जीक्यूट होने में हेल्प करते हैं, ठीक है। अब इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखिए। जैसे दूसरा एग्जाम्पल समझते हैं, हम लोग गेम वगैरह खेलते हैं कंप्यूटर का, तो उसमें क्या होता है, अगर हम क्रिकेट की अगर बात करें तो बैट्समैन क्या होता है, बॉलर पे भी नज़र रखता है, फील्ड में उसे किस तरफ मारना है उस पर भी नज़र रखता है, समझ रहे हैं। तो मल्टीपल टास्क जो है एक ही टाइम पे परफॉर्म किया जा रहा है, एक ही प्रोसेस के थ्रू मल्टीपल छोटे-छोटे सब टास्क में डिवाइड कर दिया गया है। That is called threading. यानी thread का दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो गेम में सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है, ठीक है। The person is moving from left to right at the same time diamond shapes are blinking at the bottom, ठीक है। तो जैसे देखते हैं ग्राफिक्स वगैरह गेम में होता ही है, बहुत सारे एक्टिविटी आपको दिखता रहता है, ठीक है। तो इन बहुत सारे एक्टिविटीज होता है, लेकिन होता ये एक ही प्रोसेस के अंदर है, इस चीज़ को आपको हमेशा ध्यान रखना है। Thread is used to dividing the task of an application into separate sub process which can run simultaneously, ठीक है। मतलब एक ही प्रोसेस होता है, उसी के छोटे-छोटे सब प्रोसेस बना दिए जाते हैं। Suppose we need to execute the program, then that program can sub divided into the number of a small sub process. Each sub process is called thread, okay.
ठीक है, अगर thread को हम लोग डिफाइन करें तो thread is a basic processing unit to which operating system can allocate the processor time. और thread is light weight process. ठीक है, होता ये प्रोसेस ही है, लेकिन ये इसको अलग से मेमोरी दोस्तों नहीं दिया जाता। इस चीज़ को आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जब हम लोग कोई thread क्रिएट करते हैं तो thread को अलग से मेमोरी नहीं दिया जाता है, बल्कि ये जिस प्रोसेस के लिए क्रिएट हुआ है, समझ रहे हैं, जिस प्रोसेस के लिए क्रिएट हुआ है उस प्रोसेस को जो मेमोरी दिया गया है उसी मेमोरी के अंदर, उसी मेमोरी के अंदर जो है thread को स्पेस मिलता है या मेमोरी मिलता है। अलग से दोस्तों इसका कोई सा भी मेमोरी हम लोग एलोकेट नहीं करते हैं, इसलिए बोलते हैं thread is a light weight process. Light weight हल्का है ही, क्योंकि अलग से तो मिल ही नहीं रहा है। अब program can have multiple threads, a thread consumes some resources, so we should not use more thread than our requirements. और Java thread shares the common memory area, so memory allocation for each thread is not required. Okay, context switching requires less time than using the multi-processing. अब context switching क्या होता है, जब कोई प्रोसेस रन कर रहा होता है, ठीक है, तो सीपीयू से जब कोई प्रोसेस हटता है दूसरा स्विच जाता है, दूसरा प्रोसेस जब इन करता है, that is called context switching. Okay दोस्तों, every Java program has at least one thread, that is the thread that execute the Java program. देखे होंगे जब कभी कभी रन कराते हैं तो एक्सेप्शन आता है तो लिखा हुआ आता है एक्सेप्शन इन thread लिखा हुआ आता है ये। ओके, तो आप लोग देखे भी होंगे, ऐसी बात नहीं है। Threads are faster than more efficient program which increases speed of execution. सही बात है, एक बड़े से काम को अगर आपने 10 लोगों में डिवाइड कर दिया तो क्या हो गया, काम इजी हो गया आपके लिए, समझ रहे हैं। अब बहुत इजी वे में हो जाएगा। 100 ईंट है, आपको एक ही पर्सन को बोला जाए आपको फर्स्ट फ्लोर पर लेके जाना है, ज़्यादा टाइम लग गया। उसी 100 ईंट को बोल दिया जाए 50% है, दो दो ईंट पहुंचा दिया बहुत जल्दी। नतीजा क्या हुआ, आपका प्रोसेस क्या हो गया, डिवाइड हो गया। प्रोसेस क्या था, ईंट को फर्स्ट फ्लोर पर पहुंचाना। ओके, तो इस प्रकार thread का मेन जो पर्पस है वो यही है कि आपके प्रोसेस को किस प्रकार इजी बनाना, ठीक है, प्रोसेस को किस प्रकार इजी बनाना। Only one thread is executed at a time, इस चीज़ को आपको हमेशा ध्यान रखना है। ऑपरेटिंग सिस्टम में contain the number of process, बहुत सारे, जैसे आप देखेंगे टास्क मैनेजर को जब ओपन करेंगे तो वहाँ पे आप देखेंगे बहुत सारे प्रोसेस रन कर रहे होते हैं, ठीक है। अब बहुत सारे प्रोसेस है तो उसके अंदर बहुत सारे thread भी होंगे, ठीक है, जो बैकग्राउंड में भी रन कर रहे होंगे। आगे हम लोग देखेंगे डेमोन thread क्या होता है, जो बैकग्राउंड में ही रन करता है। ओके, तो सीपीयू क्या करता है, जब प्रोसेस को मैनेज करता है, ठीक है, तो एक प्रोसेस से दूसरे में जाता है, तो साथ ही साथ thread भी क्या होता है, चेंज होता है। अब process again have multiple light weight sub process called threads, ठीक है। अब ज़रा हम लोग इस चीज़ को समझते हैं, एक एम एस पावर पॉइंट समझ लेते हैं। जैसे मैंने स्टार्टिंग में ही दोस्तों मैंने एग्जांपल दिया था कि एम एस पावर पॉइंट की अगर बात करें तो वहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, जब हम लोग कोई डिज़ाइन वगैरह जब क्रिएट करते हैं, जब हम लोग डिज़ाइन क्रिएट करते हैं तो उसमें होता क्या है, जैसे मान लीजिए हमने कोई टेक्स्ट लिखा तो देखे होंगे टेक्स्ट जो है कभी ब्लिंक करते हुए आ रहा है, कभी लेफ्ट से आ रहा है, कभी राइट से आ रहा है, कभी टॉप से आ रहा है, कभी बॉटम से आ रहा है, टेक्स्ट उड़ते हुए आ रहा है, ये भी देखे होंगे आप, है कि नहीं। तो वो जो अलग-अलग जो आप एनिमेशन जो टेक्स्ट पे अप्लाई करते हैं वो क्या है दोस्तों, that is your thread. हमेशा इस चीज़ को आपको याद रखना। M S PowerPoint process can create multiple sub process, that is thread. When we type anything in the slide then space spell checker spelling check करता है आपका और आपको क्या करता है, बताता है दोस्तों कि आपने सही लिखा है या गलत लिखा है। ओके दोस्तों, यहाँ पर एक वर्ड आता है मल्टी threading और multi-processing. जरा इस चीज़ को आप लोग क्लियर कर ले, मल्टी threading और multi-processing क्या होता है। देखिए, जब एक ही प्रोसेस पे एक से ज़्यादा thread क्रिएट होते हैं, ठीक है, प्रोसेस को मल्टीपल टास्क में डिवाइड कर दिया जाता है, that is your multi threading. और multi-processing क्या है, आपने बहुत सारा प्रोसेस क्रिएट कर रखा है, जैसे आप वीडियो भी देख रहे हैं, ऑडियो भी सुन रहे हैं, ठीक है, आपने नेटबीन्स को भी ओपन करके रखा है, एक्लिप्स को भी ओपन करके रखा है, जैम्प को भी ओपन करके रखा है, समझ रहे हैं। तो आपने मल्टीपल चीज़ें, मल्टीपल प्रोसेस को आपने क्या करके रखा है, ओपन करके रखा है, that is your multi processing. जब मल्टीपल प्रोसेस को ओपन करके एग्जीक्यूट करते रहते हैं, ठीक है। और मल्टी threading क्या है, multi threading apply on a single process, ठीक, एक ही प्रोसेस का मल्टीपल thread आप क्या करते हैं, क्रिएट करते हैं, ठीक है। इस चीज़ को आपको हमेशा ध्यान रखना है, दोनों में डिफरेंस मैंने बता दिया। मल्टी threading मतलब क्या हो गया, एक प्रोसेस पे बहुत सारे thread. Multi-processing तो अलग-अलग प्रोसेस ही हो गया दोस्तों, ठीक है। इस चीज़ को आपको हमेशा क्या करना है, ध्यान रखना है। Multi threading refers to an application with multiple threads running within a process. Multi-processing refer to application organized across multiple OS level, ठीक है दोस्तों। अब ज़रा thread और प्रोसेस में डिफरेंस को भी समझ लेते हैं हम लोग। Thread are easier to create, मैंने बता ही दिया, अलग से मेमोरी वगैरह दिया जाता है नहीं इसमें। Process are not easier to create, okay. Threads does not require separate address space, okay, process require. और हमेशा याद रखिए, threading should be done carefully as threads, ठीक है, no need worry shares the same data structure, ठीक है, क्योंकि अलग से मेमोरी दिया ही नहीं जाता है। Threads can be considered as a Sub process, so light weight process are not light weight. क्यों? क्योंकि अलग अलग क्रिएट होता है दोस्तों, आपको हमेशा याद रखना है। Threads are not independent, process are independent. Okay, threads can not be divided into multiple process, but process can be divided into at least one thread. ठीक है, each and every Java program has at least one thread. ठीक है, कोई भी सा भी प्रोग्राम बना ले दोस्तों, हमेशा याद रखिए एक ना एक thread हमेशा आपका यूज होता है। Many Java programs can have more than one thread which are created automatically. Thread is mostly used for game development, but non game application can also use multi threading. जैसे आपको दोस्तों मैं बताऊं, गेम बैंक के एप्लीकेशन में हम लोग क्या करते हैं, मल्टी threading को यूज करते हैं दोस्तों। ठीक है, वो हम लोग जो सिंक्रोनाइजेशन पढ़ेंगे आगे तब वहाँ देखेंगे कि किस प्रकार वहाँ पर मल्टी threading में हम लोग अलग अलग thread बनाकर रिसोर्स को जो है कैसे लॉक एक्वायर करते हैं, ताकि जो है अगर एक thread को अगर सीपीयू मिल गया है तो उस thread को पूरा प्रॉपर टाइम मिलेगा ताकि वो अपना टास्क को कंप्लीट कर सके। ओके दोस्तों, तो इस वाले वीडियो में दोस्तों हम लोगों ने ये सीखा कि thread क्या होता है। ठीक है, अब नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों thread कैसे इंप्लीमेंट किया जाता है, दो तरीके से किया जाता है, बाय एक्सटेंडिंग thread क्लास और बाय इम्प्लीमेंटिंग रनेबल इंटरफेस, उसके बारे में हम लोग एक एक करके जानेंगे। ओके दोस्तों, तो इस वीडियो को दोस्तों मैं यहीं पर फिनिश करता हूँ। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग प्रैक्टिकल करके समझेंगे भी। ओके दोस्तों, तो वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.